इस साल सूखे के संकट और कम उत्पादन के बावजूद विश्व उत्पादन में बढ़ोतरी और सरकारी नीति के कारण सोयाबीन की कीमतें अभी भी दबाव में हैं। इसके अलावा बाजार में सोयाबीन की आवक और उद्योगों की सावधानी पूर्वक खरीदारी के कारण भी सोयाबीन बाजार में निराशा का माहौल जारी है। दरअसल ब्राजील और अर्जेंटीना में सोयाबीन की फसल अब पूरे जोरों पर है। ब्राजील के उत्पादन में गिरावट जारी है, लेकिन सोयाबीन बाजार का फोकस यूएसडीए की मार्च रिपोर्ट पर है। सोयाबीन बाजार के जानकारों का अनुमान है कि अगले कुछ हफ्तों में देश के बाजारों में 100 से 200 रुपए तक का उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। अब सोयाबीन की कीमतें सोयाबीन खली और सोयाबीन तेल पर भी निर्भर हैं। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में दोनों वस्तुओं की कीमतें गिरी हैं। इस दौरान केंद्र सरकार को देश के किसानों की सुरक्षा के लिए कदम उठाने चाहिए, लेकिन सरकार की नीतियों के कारण कीमतें गिर रही हैं। देश के सोयाबीन बाजार पर अंतर्राष्ट्रीय बाजार का दबाव ज्यादा है। इसके अलावा सरकार ने आयात शुल्क घटाकर देश में आयात को रोक दिया, जिससे भी दबाव बढ़ गया। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में खाद्य तेल सस्ता है। खास बात यह है कि इस समय सोयाबीन तेल का आयात अच्छा बढ़ रहा है, क्योंकि पाम तेल के दाम कुछ बढ़ने के बाद सोयाबीन तेल की आवक शुरू हो गई है, जिसके चलते देश में सोयाबीन से प्राप्त तेल की कीमत भी कम हो चुकी है। देश के बाजारों में सोयाबीन की कीमतें फिलहाल औसतन तैंतालीस सौ से छियालीस सौ रुपये के बीच है और यह मूल्य स्तर पिछले दो महीनों से स्थिर है। सरकार खाद्य तेल बाजार पर दबाव बना रही है। सरकार आगे भी आयात बढ़ाएगी, ऐसा जानकारों का कहना है। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सप्लाई बढ़ने से सोयाबीन के दाम बढ़ने की उम्मीद फिलहाल नहीं है। इसीलिए इस साल देश में स्टॉकिस्टों ने सोयाबीन नहीं खरीदा। उनका मानना था कि सोयाबीन की कीमत में ज्यादा रिटर्न नहीं मिलेगा। स्टॉकिस्टों ने यह कहकर सोयाबीन से दूरी बना ली कि कोई मुनाफा नजर नहीं आ रहा। इसे इंडस्ट्री ही एकमात्र ग्राहक बन गया। उद्योग जगत भी अब जरूरत के मुताबिक खरीदारी करता नजर आ रहा है। वहीं अगर देखा जाए तो यूएसडीए रिपोर्ट पर अब ज्यादा ध्यान है, क्योंकि ब्राजील में सोयाबीन की फसल जोरों पर है और अर्जेंटीना में इसकी कटाई शुरू हो चुकी है। ब्राजील में अब तक 48 फीसदी सोयाबीन की कटाई हो चुकी है। चूँकि फसल की कटाई शुरू हो गई है, इसलिए विश्व बाजार का ध्यान अब मार्च में प्रकाशित होने वाली यूएसडीए रिपोर्ट पर है, क्योंकि कटाई शुरू होने से यह अनुमान लगाया जाएगा कि दोनों देशों में उत्पादकता कितनी बड़ी है। इसीलिए अब ध्यान यूएसडीए की भविष्यवाणी के आधार पर ही बाजार में उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। इस वजह से अब सभी इस रिपोर्ट का इंतजार कर रहे हैं। भले ही इस साल देश में उत्पादन कम है, लेकिन सरकार से सपोर्ट न मिलने के कारण कीमतें ज्यादा दबाव में है।
इसीलिए इस साल का माल और पिछले सीजन का बचा हुआ माल बाजार में आ रहा है। इसलिए बाजार में लगातार आवक डेढ़ लाख क्विंटल के बीच देखने को मिल रही है। इस आवक का दबाव देश के सोयाबीन बाजारों पर देखने को मिल रहा है, क्योंकि उत्पादन घटने पर भी बाजार के दो प्रमुख कारकों से आमद और आगे की मांग का दबाव बना रहता है। ऐसे में अगले कुछ हफ्तों तक फिलहाल सोयाबीन बाजार में 100 से 200 रुपए के उतार चढ़ाव देखने को मिल सकते हैं। वहीं जब बाजार जानकारों का ये भी कहना है कि मई में कुछ बढ़ोतरी की उम्मीद की जा सकती है। Bureau report, market times TV.